Hello guys and welcome back to your channel Exam Republic. तो दोस्तों, जैसे कि मैंने कहा था, तो मैं आपके लिए आज लेके आया हूँ एक special edition of W W W series UP PCS के लिए स्पेशल एडिशन है ये। इसमें यूपी के करंट अफेयर्स डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। हम चार पार्ट्स में इसको डिवाइड किया है मैंने दोस्तों, तो चार वीडियोज आएंगी इसकी। बहुत जल्दी मैं एक साथ इसको रिलीज करने की कोशिश करूंगा। तो आप यूपी का यदि पीसीएस एग्जाम इस बार दे रहे हैं जो कि 24 अक्टूबर को होने वाला है, तो दोस्तों ये आपके लिए मस्ट है वॉच। और इसमें मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो लास्ट वन ईयर के करंट अफेयर्स हैं वो डालने की कोशिश की है। बहुत सारा डेटा नहीं दिया मैंने, तो ज़्यादा बड़ी वीडियोस नहीं होंगी, पर जो इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ वही डेटा मैंने इसके अंदर दिया है, और जो जनरली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं यूपी पीसीएस के अंदर, तो उसी के बेसिस पर मैंने ये बनाई है, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बनाई है। तो दोस्तों आप इसको फॉलो कीजिए, पूरी की पूरी सीरीज देखिएगा। मैं आपको गारंटी देता हूं कि इसके अंदर से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे पेपर के अंदर, जैसे कि हमारी जो करंट अफेयर सीरीज के अंदर बहुत सारे पेपर्स में बने हैं। ठीक है दोस्तों, तो चार पार्ट की ये सीरीज होने वाली है। तो आइए आज का हम ये पहला पार्ट शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले पार्ट में हम दो टॉपिक्स कवर करने वाले हैं, इंपॉर्टेंट इवेंट्स जो यूपी के अंदर हुए हैं पिछले एक साल के अंदर, और इंफ्रास्ट्रक्चर। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है ये एग्जाम के अंदर। ये दो टॉपिक हम आज के वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। हम पहला देखते हैं, ये हमने अपनी करंट अफेयर सीरीज में भी कुछ कुछ ऐसे होंगे जो आपको मिल जाएंगे, जो हमने कवर करे हैं अपनी जनवरी to March current affair series में या October to December current affair series में हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। कुछ रिपीटेशन जरूर होगी, पर ज़्यादा से ज़्यादा नए टॉपिक्स इसमें इंक्लूड करने की मैंने कोशिश की है। तो इंपॉर्टेंट क्या है, पहला तो यूपी की जो टैबलू है उसको फर्स्ट प्राइज मिला था रिपब्लिक डे परेड में इस साल। तो क्या टॉपिक थी इस टैबलू के बारे में जान लेते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट है जो आपसे पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले तो फर्स्ट प्राइज किसको दिया गया है, यूपी की टैबलू को दिया गया है, यानी कि झांकी को दिया गया है। दोस्तों मैं हिंदी में बोलूंगा, इंग्लिश में आपके सामने आएगा, लेकिन इसलिए जाकि ये हिंदी वाले जो हमारे विद्यार्थी हैं वो भी इसको फॉलो कर सके आसानी से, तो ये मैं कोशिश करूंगा इसके अंदर। तो राम टेम्पल पे ये बेस थी, तो इसको ये आपको याद रखना है। अयोध्या में जो राम टेम्पल बन रहा है उस पर ये बेस थी, उसका एक मॉडल था जिसके आप पिक्चर में देख रहे हैं यहाँ पे। और इसकी थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछी जा सकती है आपसे कि थीम क्या थी। तो इसकी थीम थी Ayodhya the culture heritage of Uttar Pradesh. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है कि थीम ऑफ यूपी की टैबलो जो थी उसका थीम क्या थी इस साल की रिपब्लिक डे परेड में। ठीक है, तो फर्स्ट प्राइज मिला है Ayodhya culture heritage of Uttar Pradesh को।
सेकंड त्रिपुरा को और थर्ड उत्तराखंड की टैबलो को मिला था, यानी कि झांकी को मिला था। जो सीपीडब्ल्यूडी यानी कि सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट की जो झांकी थी उसको एक स्पेशल प्राइज दिया गया फॉर अमर जवान। तो ये जनरली फूलों वाली झांकी होती है, आपने देखी ही होगी रिपब्लिक डे पे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीज़ें आपको इसमें से याद रखनी है। इससे रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन और दे देता हूँ, ये जो था इस साल जो थे हमारे कोई चीफ गेस्ट नहीं थे रिपब्लिक डे परेड में, जो कि बोरिस जॉनसन जो कि यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने आना था, कोविड हो गया था उन्हें इसलिए, और इंडिया में भी कोविड बहुत फैला हुआ था उस टाइम पे, इसीलिए उन्होंने अपनी विजिट को कैंसिल कर दिया था। इस साल इंडिया में कोई Republic Day guest chief guest नहीं था। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है, गूगली दी जा सकती है आपको एग्जाम के अंदर कि कौन था chief guest Republic Day parade में, तो कोई भी नहीं था इस साल की रिपब्लिक डे परेड में। अगली न्यूज़ देखते हैं, ये भी मैंने करंट अफेयर्स में ऑलरेडी कवर करी थी अपनी, Chauri Chaura इंसिडेंट, इसको 100 साल पूरे होने वाले हैं, तो इससे रिलेटेड एक पूछा गया था, एक एग्जाम में भी अभी रिसेंटली पूछा गया था, ये हरियाणा पीसीएस के में। तो Chauri Chaura में देख लेते हैं क्या है, Chauri Chaura martyrs have not been given due prominence, ये पीएम ने कहा था जब उन्होंने Chauri Chaura की सेनेटरी सेलिब्रेशन यानी कि 100 वर्ष की जो सेलिब्रेशन है Chauri Chaura में, उस इंसिडेंट की 100 वर्ष की घाट पे पीएम ने ये मैसेज दिया था। ये पीआईबी की न्यूज़ है, ठीक है। और Chauri Chaura आपको पहले प्लेस पता होना चाहिए कहाँ पे है। Chauri Chaura जो है वो गोरखपुर उत्तर प्रदेश में आता है, ये इंपॉर्टेंट है। और ये 4 फरवरी 1922 को हुआ था जब एक लार्ज ग्रुप ऑफ प्रोटेस्टर्स थे, उन्होंने एक पुलिस स्टेशन में आग लगा दी थी और काफ़ी पुलिस वाले उस ग्रुप में मर गए थे, ठीक है। तो ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का पार्ट था इंसिडेंट, जो कि सेकेंड डेकेड ऑफ नाइनटीन हंड्रेड्स में हुई थी, ठीक है। और उन्होंने पुलिस स्टेशन, जैसे मैंने आपको बताया है, आप पिक्चर में भी देख रहे हैं कि आग लगा दी थी और काफ़ी मारे गए थे। और इसी वजह से गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को विड्रॉ कर लिया था, वापस ले लिया था 3 साल के बाद, ठीक है। तो ये Chauri Chaura से रिलेटेड न्यूज़ है, यूपी से रिलेटेड, गोरखपुर से, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 100 साल पूरे हो रहे हैं, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। Azaadi ka Amrit Mahotsav, तो दोस्तों आपको पता ही है कि 75 साल होने वाले हैं हमें आज़ादी को, जो कि हम अगले साल मनाएंगे अगस्त 2022 में। तो प्राइम मिनिस्टर की विजन से कि 75 साल होने वाले हैं, तो उस अगस्त 2022 से 75 हफ्ते पहले हम आज़ादी के जश्न को मनाना शुरू करेंगे, इस डायमंड जुबली को। तो उसका नाम रखा गया था Azaadi ka Amrit Mahotsav. तो प्राइम मिनिस्टर ने इसको फ्लैग ऑफ किया था डांडी में, डांडी मार्च से, जो आप जानते हैं जो 1930 में की थी, जब गांधी जी डांडी तक पहुंचे थे और सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया था, ठीक है। सॉल्ट उन्होंने सी से बनाया था, जो कि उस समय अलाउड नहीं था अंग्रेजों द्वारा। तो उसको फ्लैग ऑफ करा था इस Azaadi ka Amrit Mahotsav को 12 मार्च को पीएम ने। तो उसी को देखते हुए जो चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ है, उन्होंने भी यूपी में इसको स्टार्ट किया है, इस फेस्टिविटीज को, कहाँ से? काकोरी से। तो ये पूछा जा सकता है कि यूपी में इसे कहाँ से शुरू किया गया है? काकोरी से। और प्राइम मिनिस्टर ने कहाँ से शुरू किया है? जो डांडी मार्च है उसको फ्लैग ऑफ करके वर्चुअली, ठीक है।
तो काकोरी से यूपी में, जो कि नाइन्टी फर्स्ट एनिवर्सरी है डांडी मार्च की। तो काकोरी क्या है? काकोरी एक छोटा सा विलेज था, तो है आपका लखनऊ के पास। काकोरी ट्रेन रॉबरी की गई थी वहां पे 9 अगस्त 1925 को। अंग्रेजों की एक ट्रेन थी जिसमें कि वेपन्स थे, एम्यूनिशंस था, कैश था, वो लूटा गया था। किसके द्वारा? हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन HRA द्वारा, जो कि बाद में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन बन गई थी। ये भगत सिंह इस ऑर्गेनाइजेशन के पार्ट थे, आप जानते होंगे, और चंद्रशेखर आजाद जी, ठीक है। और इसमें रॉबरी में किसने प्लान किया गया था, किसने प्लान किया था इस रॉबरी को? राम प्रसाद बिस्मिल जी और अशफाकुल्ला खान, इन दोनों ने इसको रॉबरी को प्लान किया था। और इसको किस किस ने अंजाम पे किसने पहुंचाया था? राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान, राजेंद्र लहरी, चंद्रशेखर आजाद, सचिंद्र बख्शी। तो ये सारे जो आपको दिए गए हैं फ्रीडम फाइटर्स, इन्होंने इस ट्रेन को लूटा था, ठीक है। तो काकोरी कॉन्स्पिरेसी से आप जानते हैं इसको, ये हुई थी और इसकी एक विलेज है लखनऊ के पास काकोरी, ठीक है। तो ये 12 मार्च 1930 में बता चुका हूँ, डांडी मार्च हुआ था, इसके बारे में पूरा बता चुका हूँ। मोदी जी ने इसको फ्लैग ऑफ किया था from Dandi in Gujarat to celebrate this historic anniversary, ठीक है। तो Azaadi ka Amrut Mahostav कहाँ से स्टार्ट हुआ यूपी में? काकोरी, ये पूछा जा सकता है और काकोरी इंसिडेंट के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है। अगली न्यूज आइटम भी हम कवर कर चुके हैं करंट अफेयर्स की सीरीज में, 75 years of Ramchandra mission. तो ये रामचंद्र मिशन जो है यूपी से रिलेटेड है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पीएम ने इसको एड्रेस किया था celebrations of 75 years of Ramchandra mission. दोस्तों ये इस्कॉन की तरह ही एक स्पिरिचुअल मिशन है जो कि यूपी से रिलेटेड है। तो अब उस इस्कॉन की तरह ही समझे जो कृष्ण भक्ति में है, वैसे ही ये श्री रामचंद्र मिशन भी एक, एक स्पिरिचुअल मिशन है जो कि आपके अंदर मीनिंगफुलनेस देता है, लाइफ को पीस देता है, हेल्थ और स्पिरिचुअल वेलबींग देता है लोगों के अंदर, ठीक। और इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्या है? It teaches you the practice of Sahaj Marg और हार्टफुल मेडिटेशन। तो एक तरीका है मेडिटेशन का जो कि इस ऑर्गेनाइजेशन का फेमस है, ये आपको सिखाया जाता है जो जो मेंबर्स हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के। अब ये यूपी से कैसे रिलेटेड है? It was registered in 1945 by Ramchandra of Shahjahanpur in UP. तो ये रामचंद्र जी जो थे, ये जो उनको मिशन के जो फाउंडर थे, वो शाहजहांपुर यूपी से बिलोंग करते हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। अगली न्यूज आइटम ये भी हम करंट अफेयर्स में कवर कर चुके हैं अपनी सीरीज में, UP first paperless budget. तो यूपी जो बन गई first state in the country to present a paperless budget. तो अब जैसे दोस्तों जानते हैं कि जब इस बार का यूनियन बजट यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बजट पेश हुआ था वो पेपरलेस था, वो एक टैब से पढ़ा गया था निर्मला सीतारमन जी द्वारा। तो इस साल जो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फर्स्ट स्टेट कौन बनी, यूपी बनी है, जिन्होंने कि फॉलो किया है या सेंटर का जो ये एक इनिशिएटिव था पेपरलेस बजट के। तो यूपी बन गई है फर्स्ट स्टेट इंडिया में जिन्होंने कि पेपरलेस बजट प्रेजेंट किया था। और ये किन्होंने पेश किया था? State finance minister Suresh Khanna ji ने इसको प्रेजेंट किया था। तो ये थी दोस्तों इंपॉर्टेंट इवेंट्स जो कि आपको आ सकते हैं, पूछे जा सकते हैं क्वेश्चंस में।
अब आ जाते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, इंफ्रास्ट्रक्चर। इस पे डेफिनेटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर, तो इसको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, थोड़े ज़्यादा टॉपिक्स हैं ये सारे के सारे आज हम वीडियो में कवर कर लेंगे। तो पहला देख लेते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर से related Ken Betwa link project. तो क्या था कि केन बेटवा एक जो आप जानते हैं यूपी के जो बुंदेलखंड एरिया है उसके अंदर की दो रिवर्स हैं जो वहाँ पे हैं। तो बुंदेलखंड एरिया दोस्तों आप जानते हैं यूपी में वहाँ पे वाटर शॉर्टेज बहुत रहती है और स्केर्सिटी ऑफ वाटर है वहाँ पे, बहुत कम पानी रहता है वहाँ पे। तो उस वजह से इस प्रोजेक्ट को एक सेंटर का इनिशिएटिव है जो कि एमओयू साइन किया गया था सेंटर और दो जो स्टेट्स इन्वॉल्व है, कौन कौन सी, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, इनके बीच में एक एमओयू साइन किया गया था केन बेटवा लिंक प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। तो इन दो नदियों को आपस में जोड़ा जाएगा, ठीक है। तो इसमें होगा क्या, transfer of surplus water from Ken river in Madhya Pradesh to Betwa river in Uttar Pradesh. तो जो बेटवा रिवर में पानी कम रहता है, जो कि बुंदेलखंड के एरिया से आप देख रहे हैं मैप में जाती है, तो केन रिवर से जो है सरप्लस एक्स्ट्रा वाटर जो है वो बेटवा रिवर में दिया जाएगा। इससे क्या होगा कि जो बुंदेलखंड के जो डिस्ट्रिक्ट हैं दोनों स्टेट्स में उनको बेनिफिट होगा, ठीक है। तो इसके लिए एक डैम भी बनाया जाएगा, धौधन डैम, बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम याद रख लीजिए, धौधन डैम बनाया जाएगा जो कि 77 मीटर टॉल होगा और 2 किलोमीटर वाइड होगा। और 230 किलोमीटर की एक कनाल भी बनाई जाएगी इन दोनों रिवर्स को जोड़ने के लिए, जो आप रेड में देख रहे हैं पिक्चर के अंदर, ठीक है। तो धौधन डैम इसमें आपको याद रखना है। और पानी किसका, केन रिवर का एक्स्ट्रा पानी जाएगा बेटवा रिवर के अंदर। थोड़ी सी और न्यूज इसके बारे में डिटेल में समझ लेते हैं। ये क्या देगा, ये उस जैसे कि मैंने बताया जो वहां पे लोग रह रहे हैं उनको एक्स्ट्रा पानी दिया जाएगा इसके अंदर। और पहले इसकी साइनिंग प्रिवेंट हुई थी, तो उस किस वजह से हुई थी, क्योंकि यूपी चाहता था कि उन्हें ज़्यादा पानी का हिस्सा मिले। 2018 में ये नहीं हो पाया था, पर 2021 में जाके इसको साइन कर लिया गया है। और इसके लिए एक अथॉरिटी भी बनाई जाएगी, Ken Betwa link project authority, और इसका काम 8 साल के अंदर पूरा कर लिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये है केन बेटवा लिंक प्रोजेक्ट। इससे रिलेटेड एक और चीज बता देता हूं आपको कि इसके वजह से पन्ना जो टाइगर रिजर्व है मध्य प्रदेश के अंदर, उसका कुछ एरिया को सबमर्ज करना पड़ेगा। इसीलिए एनवायरमेंटलिस्ट जो है वो इसके अगेंस्ट थे प्रोजेक्ट के, कि काफी एरिया जो है उसका सबमर्ज करा जाएगा, पेड़ भी डूबे जाएंगे इसकी वजह से, डुबाए जाएंगे, जानवरों को और बायोडाइवर्सिटी को भी वहां पे लॉस होगा। तो पन्ना टाइगर रिवर रिजर्व जो है वो इसकी वजह से हर्ट होगा। तो ये आपको याद रखना है। ये भी पूछा जा सकता है कि ये जो लिंक प्रोजेक्ट है इससे किस टाइगर रिजर्व को हार्म होगा, तो वो होगा पन्ना टाइगर रिजर्व।
अगला देख लेते हैं, PM inaugurates a section of eastern dedicated freight corridor. तो दोस्तों आपको पता ही है डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर्स बना रहे हैं। फ्रीट मतलब जो माल भरा जाता है, जो मालगाड़ी जाती है, उनके लिए एक डेडिकेटेड अलग से पटरियां बिछाई जाएंगी इंडिया के अंदर, जिसमें कि जिससे क्या होगा कि जो पैसेंजर के लिए ट्रेन्स के लिए जो है वो जो ओरिजिनल ट्रैक है वो खाली हो जाएगा। मालगाड़ियाँ अब जो है इन dedicated freight corridor पे ही चलेंगी और जो पैसेंजर की जो है वो ट्रेनें चलाई जा सकें ओरिजिनल ट्रैक के ऊपर। तो ये ईस्टर्न और वेस्टर्न दो बन रहे हैं, मैं आपको मैप्स में दोनों के दोनों दिखाऊंगा। तो ये इसका एक सेक्शन इनॉग्रेट किया गया था, ये यूपी में है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो PM inaugurated new Bhaupur new Khurja section, साढ़े तीन सौ किलोमीटर का सेक्शन है जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर फॉल करता है कुछ हिस्सा इसका, ठीक है। इसको इनॉग्रेट किया गया था और ये 1840 किलोमीटर का एक टोटल जो है ट्रैक बिछाना है। कहाँ से कहाँ तक बहुत इंपॉर्टेंट है, Ludhiana in Punjab to Kolkata in West Bengal. तो मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा दोस्तों इसका कि ये कोलकाता तक जाएगा और कहाँ से जाएगा, लुधियाना से। तो मेजर पार्ट जो है इसका यूपी में फॉल करता है। तो 1840 किलोमीटर है, उसके अंदर से अराउंड 1076 किलोमीटर वो उत्तर प्रदेश में फॉल करता है, जो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट एक प्रोजेक्ट है यूपी गवर्नमेंट के लिए, क्योंकि ये यूपी में से जाने वाला है, ठीक है। Western dedicated freight corridor ये भी इंपॉर्टेंट है। जो वेस्टर्न पार्ट बन रहा है वो कहाँ से कहाँ तक बन रहा है, दादरी इन ग्रेटर नोएडा, ये आपको याद रखना है, स्टार्टिंग पॉइंट जो है ग्रेटर नोएडा है, to Jawaharlal Nehru port trust Navi Mumbai तक ये जाएगा। इसमें जो है बहुत थोड़ा सा हिस्सा, सिर्फ 18 किलोमीटर ही जो है वो यूपी के अंदर फॉल करता है और टोटल जो इसकी लेंथ है western dedicated freight corridor की वो है 1504 किलोमीटर। तो ईस्टर्न वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेस्टर्न में सिर्फ 18 किलोमीटर है जो कि ग्रेटर नोएडा, जो कि गौतम बुद्ध नगर डिस्ट्रिक्ट में फॉल करता है, वहां से ये स्टार्ट होगा और ये बॉम्बे तक जाएगा। और दूसरा वाला जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, दादरा के लुधियाना से लेके कोलकाता तक वो वेस्ट बंगाल तक जाने वाला है। तो मैं आपको उनकी दोनों की आपको वो दिखा देता हूँ एक बारी मैप में। तो ये है Eastern dedicated freight corridor. अब देख ही रहे हैं पंजाब में ये स्टार्ट हो रहा है लुधियाना से और ये उत्तर प्रदेश के कितने सारे डिस्ट्रिक्ट से जा रहा है। 1000 किलोमीटर इसने उत्तर प्रदेश में ट्रैवल करना है। तो कहाँ कहाँ जा रहा है, मेरठ, हापुड़, ठीक है, अलीगढ़, खुर्जा, हाथरस, टुंडला, भौपुर, कानपुर, प्रेमपुर, इलाहाबाद, मुगलसराय। तो ये इतने सारे जगहों से उत्तर प्रदेश के अंदर जा रहा है। तो ये भी पूछा जा सकता है आपसे कि कौन कौन सी जगह या डिस्ट्रिक्ट से ये पास करेगा उत्तर प्रदेश के अंदर। तो डिस्ट्रिक्ट आपको याद होने चाहिए कहाँ कहाँ से ये पास कर रहा है। तो अगर आपको इसको नक्शा है, आपको यूपी का डिस्ट्रिक्ट वाला याद है और ये लाइन आप उसमें ड्रॉ कर सकते हैं, तो अंदाजे से भी आप उस क्वेश्चन को कर पाएंगे, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ, ठीक है। अब वेस्टर्न वाला आप देख सकते हैं यूपी में बिल्कुल थोड़ा सा ही है, दादरी वाला हिस्सा ही है, बाकी इसमें यूपी में कोई फॉल नहीं कर रहा है इसके अंदर, ठीक है। तो ये आप बस इसमें एंड पॉइंट्स याद रख लीजिए और जो ईस्टर्न वाला है उसके डिस्ट्रिक्ट जरूर याद कर लीजिएगा कि कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट से ये पास करता है।
अगली न्यूज आइटम देखते हैं, UP power distribution network rehabilitation project. तो ये क्या प्रोजेक्ट करा जा रहा है यूपी में, जो है बिजली की जो किल्लत है, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई जो है वो रिलायबल रहे उत्तर प्रदेश के अंदर, एक प्रोजेक्ट करा जा रहा है एशियन डेवलपमेंट बैंक द्वारा। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक आपको याद रखना है कि ये पूछा जा सकता है ये प्रोजेक्ट कौन सी एजेंसी के साथ मिलकर कर रही है यूपी गवर्नमेंट, तो यह है एशियन डेवलपमेंट बैंक और इसके लिए 300 मिलियन डॉलर देगा एशियन डेवलपमेंट बैंक। ठीक है, तो इसमें बस इतना ही याद रखना है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक से है और 300 मिलियन डॉलर का है, ये दो क्वेश्चन ही बनते हैं इससे। और एशियन डेवलपमेंट बैंक दोस्तों आप जानते ही हैं कि मनीला फिलीपींस में इसकी जो हेडक्वार्टर्स हैं उन्नीस सौ छियासठ में बनाया गया था और जापान जो है उनसे ही इसका जो हेड है वो जापान से ही चूज होता है हर बारी। ठीक है, क्योंकि जापान की हिस्सेदारी इसमें सबसे ज़्यादा है, सेकंड है यूएसए, थर्ड है China and think I think fourth है इंडिया। तो जापान से ही इसका हेड चूज होता है और मनीला में ही इसका हेडक्वार्टर है, ये आपको याद रखना। Film City से भी क्वेश्चन आ सकता है, जो कि कह रहे हैं कि एशिया की सबसे बड़ी Film City बनने वाली है, कहाँ पे बनने वाली है? ग्रेटर नोएडा में बनने वाली है। तो ग्रेटर नोएडा कहाँ है? गौतम बुद्ध नगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, एनसीआर का ये पार्ट है। और Jewar Airport, इन पे दो क्वेश्चन बनते हैं जनरली जो पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इसमें आपको ये पूछा जा सकता है कि कौन सी कंपनी Jewar Airport को डेवलप कर रही है, ये रिसेंटली न्यूज आई थी। तो ये है फ्लूगहाफन ज्यूरिक एजी, ये स्विट्जरलैंड की कंपनी है जो ज्यूरिक एयरपोर्ट बना ऑपरेट करती है। तो फ्लूगहाफन जर्मन में मतलब होता है फ्लूगहाफन का एयरपोर्ट, तो एयरपोर्ट ऑफ ज्यूरिक जो ऑपरेट करती है कंपनी का नाम जो है वही Jewar Airport को बनाएगी। तो ये क्वेश्चन इससे बनता है कि कौन डेवलप कर रहा है। ठीक है, और ये पीपीपी मॉडल में, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल में बनाया जाएगा। और जो Film City है उसके अंदर भी एक न्यूज आई थी कि उन्होंने एक्स्ट्रा जो है लैंड दी गई है, उसको ऐड करा गया है, जो इनिशियल लैंड थी उसके अंदर ऐड किया गया है। तो येडा यानी कि Yamuna expressway industrial development authority, उन्होंने Film City जो प्रपोज्ड है वहाँ पे उसके अंदर हजार एकड़ की लैंड दी गई है अराउंड यमुना एक्सप्रेसवे। तो ये यमुना एक्सप्रेसवे के अराउंड भी बनेगी, इस एयरपोर्ट के बहुत पास बनेगी। तो येडा बना रही है Film City जो कि लैंड दी है उसके लिए। ठीक है, अब ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, रीसेंट न्यूज है तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Ultra Mega Solar Project. तो अल्ट्रा मेगा से मतलब है बहुत ज्यादा बिजली जो मेगावाट थाउजेंड्स में पहुंच जाती है तो उसको अल्ट्रा मेगा प्रोजेक्ट कहा जाता है। ठीक है, तो 4800 करोड़ का एक बनाया गया, इसको अप्रूवल दे दिया गया। अभी बनना है ये, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने इसको अप्रूव दे कर दिया है और सेंट्रल गवर्नमेंट से भी अप्रूव करा दिया है। तो जो मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी वाली जो है उन्होंने इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दिया है 1200 मेगावाट। तो ये 1200 मेगावाट का बनेगा। पहले क्वेश्चन तो ये बनता है कितने वाट का बनने वाला है, आपको जगह बता देंगे और कितनी पूछ लेंगे उसकी क्षमता कितनी है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की। तो 1200 मेगावाट का बनेगा और कहाँ बनेगा, ये बुंदेलखंड के ही जो जलाऊं डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश में, ये बनेगा वहां पे। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जलाऊं डिस्ट्रिक्ट में 1200 मेगावाट का बनने वाला है ये Ultra mega solar project. और इसको बना कौन रहा है? ये बना रहे हैं बुंदेलखंड सौर ऊर्जा लिमिटेड। ये आपको दो चीजें इससे याद रखनी है, तीन चीजें हो गई, 1200 मेगावाट, जलाऊं डिस्ट्रिक्ट और बुंदेलखंड सौर ऊर्जा लिमिटेड। Defence industrial corridors, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंफ्रास्ट्रक्चर में ये पूछेंगे पूछेंगे आपसे, एक पहले भी पूछ चुके हैं उत्तर प्रदेश के एग्जाम में, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार ही पूछते हैं, रिपीट होएगा, हो सकता है इसमें हो जाए, क्योंकि इंडिया में सिर्फ दो ही इंडस्ट्रियल डिफेंस के लिए बनाए जा रहे हैं और उनमें से एक उत्तर प्रदेश में है, दूसरा कहाँ है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो पहला क्या है कि उत्तर प्रदेश, जो Uttar Pradesh expressway industrial development authority है, वो बना रही है defence industrial corridor. Defence industrial corridor क्या है दोस्तों, बेसिकली क्या है, जो सिटीज को जोड़ेंगी सड़कें, एक्सप्रेसवेज आप मान लीजिए, और उनके आसपास जो है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कराई जाएगी, ऐसी इंडस्ट्रीज लगाई जाएंगी जो कि डिफेंस से रिलेटेड प्रोडक्शन करेंगी। डिफेंस यानी कि जो आपकी गन्स हो गई, एम्यूनिशन हो गया, तो ऐसी इंडस्ट्रीज बनाई जाएंगी और उससे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी होगी, ठीक है। तो ये दो जगह पे कहा गया है, उत्तर प्रदेश में और तमिलनाडु में बनाया जाएगा दूसरा। तो इसमें छह पॉइंट्स हैं, छह नोडल पॉइंट्स हैं जो कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। इन इन जगहों को जोड़ा जाएगा और उनके आसपास इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की जाएगी डिफेंस से रिलेटेड। तो कौन कौन सी जगह ये पूछा गया था क्वेश्चन में, तो आपको बता देता हूँ दो, एक तो है आगरा, अलीगढ़, झांसी, चित्रकूट, लखनऊ, कानपुर। तो कैसे आप याद रखेंगे, ए ए से यानी आगरा, अलीगढ़, तो ये तो दो हो गई, दो हो गई आपकी बुंदेलखंड की, झांसी और चित्रकूट, और कानपुर लखनऊ तो बड़ी सिटीज हैं ही। तो ऐसे आप करके आप छह जो पॉइंट्स हैं इसके याद कर सकते हैं। इन छह पॉइंट्स को जोड़ा जाएगा और फोटो में जो आप देख रहे हैं ये मेक इन इंडिया की वेबसाइट से लिया मैंने, तो ये ऐसे जोड़ के इनके आसपास इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की जाएगी रिलेटेड टू डिफेंस। ठीक, थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ क्या होता है ये। प्लग एंड प्ले सपोर्ट दी जाएगी इंडस्ट्रीज को इन कॉरिडोर के अंदर। प्लग एंड प्ले क्या होता है, अब जैसे आपने स्विच है जो प्लग है उसको सॉकेट में लगाया बिजली के और बटन ऑन करा, बिजली आनी शुरू। तो वैसे ही इसके अंदर क्या होगा कि इंडस्ट्रीज को ऐसी सपोर्ट दी जाएगी कि वो डायरेक्टली जो सर्विसेज हैं वो उनको ऑन द स्पॉट जैसे ही वो मांगेंगे बटन दबाएंगे उनको सारी सर्विसेज मिलेंगी। कौन कौन सी, वाटर सप्लाई चाहिए होती है, ठीक है, अनइंटरप्टेड इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होती है इंडस्ट्री को, ये मिलेगी उन्हें, ठीक है। Four lane heavy duty highway बनाया जाएगा, ठीक है, एक्सप्रेस वे बनाया जाएगा, जैसे बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे आपको मैं आगे बताऊंगा, दिल्ली झांसी को जोड़ा जाएगा। सिंगल विंडो अप्रूवल्स दिए जाएंगे, ठीक है, सिंगल विंडो यानी कि सारी क्लियरेंसेज आपको एक ही जगह पे मिल जाएंगी। और इसको कैसे दिया जाएगा, निवेश मित्र जो ऐप है उसके द्वारा दिया जाएगा। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किसके द्वारा दिया जाएगी single window clearances, Nivesh Mitra app. Labour permits दिए जाएंगे इंडस्ट्री को, फ्लेक्सिबल एम्प्लॉयमेंट कंडीशन दी जाएंगी, सिंपल रेगुलेटरी और रैशनलाइज रिजीम दी जाएगी, आसानी से उनको सब्सिडीज इंसेंटिव्स दिए जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें दी जाएंगी प्लग एंड प्ले मॉडल के अंदर।
ठीक है। और दूसरा, जैसे कि मैंने आपको बताया, तमिलनाडु में बन रहा है। इसके जो पांच नोडल पॉइंट्स हैं ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर पूछने पे आ गया, डिफिकल्ट बनाने पे आ गया क्वेश्चन पेपर एग्जामिनर, तो ही पूछ पाएगा इसे। तो कौन कौन से पांच हैं आपको दिखा देता हूँ। होसुर, कोयम्बटूर, सेलम, चेन्नई एंड तिरुचिपल्ली यानी त्रिची। तो ये पांच पॉइंट है तमिलनाडु में और यूपी के अंदर छह पॉइंट है जो मैंने आपको पहले बताया। अलीगढ़, आगरा, झांसी, चित्रकूट, लखनऊ, कानपुर, ऐसे आप इन्हें याद कर सकते हैं दो दो करके। एक और important topic, expressways of UP. तो एक्सप्रेसवे डेवलपमेंट यूपी में बहुत हो रही है। दो एक्सप्रेसवे अच्छे अच्छे स्टार्ट भी हो गए हैं, मैंने खुद ड्राइव किया उन पर, बहुत शानदार क्वालिटी के, वर्ल्ड क्लास क्वालिटी के बने गए हैं एक्सप्रेसवे। तो और एक्सप्रेसवे से रिलेटेड कुछ न्यूज़ आई थी वो बता देता हूँ, और एक्सप्रेसवे जो बने हुए हैं उनके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। इन पे क्वेश्चन एक तो आएगा ही आएगा, पक्का है। तो India's longest expressway connecting Lucknow to Ghazipur is expected to be flagged off in August. तो ये न्यूज़ आई थी कि अगस्त में इसको स्टार्ट किया जाएगा, जो कि लखनऊ से गाजीपुर तक बन रहा है। इसका नाम क्या है? पूर्वांचल एक्सप्रेसवे। पहला क्वेश्चन बनेगा कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे कौन सी सिटी को कौन सी सिटी से जोड़ रहा है, तो लखनऊ टू गाजीपुर। तो जो कैपिटल सिटी है उसको ईस्टर्न यूपी से जोड़ने वाला है। ईस्टर्न यूपी यानी बिहार के बॉर्डर तक ये अप्रोक्सीमेटली पहुंच जाएगा। और इसकी लेंथ कितनी है, दूसरा क्वेश्चन ये बनता है, 341 किलोमीटर्स इसकी लेंथ है, ठीक है। और ये 22,500 करोड़ का एक 6 लेन एक्सेस कंट्रोल एक्सप्रेसवे है फ्रॉम चांदसराय इन लखनऊ, जो कि एक विलेज है, और Hadaria in Ghazipur district, just 18 kilometre from UP Bihar border. तो 18 किलोमीटर इसका डिस्टेंस रह जाता है यूपी बिहार बॉर्डर से। तो इतना बड़ा ये एक्सप्रेसवे बन रहा है जो कि आपको सीधा बिहार पहुंचा देगा बहुत ही जल्दी, ठीक है। इससे रिलेटेड एक और न्यूज़ आई थी कि एयर स्ट्रिप्स हैं जहाँ पे कि बनाई गई हैं एक्सप्रेसवे पे, जहाँ पे कि फाइटर प्लेन्स को आप लैंड करा सकते हैं इन केस ऑफ वॉर। तो ये दो बार दो जगह पे हुआ था, आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पे ये लैंड कराया गया था पिछले साल, और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पे भी इसको लैंड कराया गया था प्लेन को। तो ये दो एयर स्ट्रिप्स बनाई गई हैं, इसको एयर स्ट्रिप की तरह भी यूज़ किया जा सकता है। तो ये पूछा जाएगा कौन कौन से एक्सप्रेसवेज हैं वो, तो आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे। अब ये ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट है, यानी कि इनको बिल्कुल जीरो से बनाया गया, मतलब स्क्रैच से बनाया गया, बिल्कुल ये खेत थे, खेत पे दोबारा बनाया गया है। तो ये ईपीसी यानी engineering procurement and contract basis पे इसको बनाया गया है। और ये जो 9 मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट हैं यूपी के, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे उनको कनेक्ट करने वाला है। तो 9 कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं ये पूछा जाता है, ये पूछा जाता है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट से ये एक्सप्रेसवे पास करता है या नहीं करता है, तो आपको ऑप्शन दे दिए जाएंगे। तो पहला है बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, माऊ एंड गाजीपुर। ये आपको याद रखने हैं सारे डिस्ट्रिक्ट। आप इसको मैप में जितनी बारी देखेंगे उतनी आसानी से आपको याद होगा, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कौन सा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है, ठीक है। ये आपको याद रखना है।
और ये लखनऊ से कनेक्ट हो गया। अब लखनऊ से आगरा एक एक्सप्रेसवे हमारे पास ऑलरेडी है और आगरा से ग्रेटर नोएडा भी एक एक्सप्रेसवे है। तो यानी आप एक तरह से पूरा यूपी क्रॉस कर जाएंगे और दिल्ली तक कनेक्ट कर सकते हैं इन दो तीन एक्सप्रेसवे को यूज कर करके। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, फिर आप ले लीजिए आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे, और फिर आप ले लीजिए ताज या यमुना एक्सप्रेसवे जिसे कहते हैं, जो कि आगरा को ग्रेटर नोएडा से कनेक्ट करता है। तो आप दिल्ली पहुंच जाएंगे। तो ये बहुत ही शानदार कनेक्टिविटी प्रोडक्ट है पूर्वांचल का, जो कि पूरे उत्तर प्रदेश को पास कर पाएंगे बहुत आसानी से। ठीक, और कौन कौन से एक्सप्रेसवे इंपॉर्टेंट है? दो सौ छियानवे किलोमीटर का बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे बन रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये सैंक्शन हो चुका है। बताऊंगा मैं किसको कनेक्ट करेगा ये आगे आपको मैप पे भी दिखाऊंगा। 91 किलोमीटर गोरखपुर एक्सप्रेसवे बन रहा है और इंडिया का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे आज तक का, अभी तो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है थ्री, जैसे कि मैंने आपको बताया तीन सौ इक्यानवे किलोमीटर, ये बनेगा अब गंगा एक्सप्रेसवे जो कि 594 किलोमीटर है। ये भी इसकी न्यूज़ आई थी कि इसको एक्सटेंड कर दिया गया तो उसकी टोटल लेंथ और ज़्यादा बढ़ गई है। तो इंडिया का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे पूछा जाएगा तो एट प्रेजेंट पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, और कौन सा बन रहा है तो गंगा एक्सप्रेसवे। ठीक है, तो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के बारे में जान लेते हैं पहले। तो ये किसको कनेक्ट करता है? बुंदेलखंड के एरिया को कनेक्ट करेगा ऑब्वियसली। तो चित्रकूट को करता है इटावा डिस्ट्रिक्ट से। आप बस इतना ही याद रखिए, दो सौ छियानवे किलोमीटर का है, चित्रकूट को इटावा से कनेक्ट करता है। और इटावा पे क्या है? इटावा पे आप लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पे पहुंच जाते हैं। आप मैप में भी देख सकते हैं कि लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे है और जो रेड लाइन है वो ये बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे है। तो अगर आप बुंदेलखंड से यानी चित्रकूट से पहुंच गए इटावा, तो इटावा से आप लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे ले लीजिए और दिल्ली की तरफ भी जा सकते हैं और लखनऊ की तरफ भी जा सकते हैं। तो ये बुंदेलखंड को कनेक्ट कर देगा दिल्ली और लखनऊ से। ठीक है, इसके डिस्ट्रिक्ट इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से हैं? इटावा, औरिया, जलाऊं, हमीरपुर, महोबा, बांडा एंड चित्रकूट। तो सारे बुंदेलखंड के जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो इसके अंदर कवर हो जाएंगे, सिवाय ललितपुर के आई थिंक। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। तो ललितपुर नहीं होगा तो आपको ऑप्शन में दे देंगे ललितपुर, तो पूछ लेंगे कौन सा नहीं है, तो ललितपुर ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, अगला देख लेते हैं, 91 किलोमीटर का है ये गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे। तो ये क्या करेगा? गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट को कनेक्ट कर देगा पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से। पूर्वांचल हमने अभी पीछे पढ़ा है, तो उससे इसको कनेक्ट कर देगा गोरखपुर को। ठीक है, और लास्टली जो इंडिया का सबसे लंबा बन रहा है इसको देख लेते हैं, 594 किलोमीटर गंगा एक्सप्रेसवे का फेज वन। ये फेज वन है जो कि मेरठ को कनेक्ट करेगा इलाहाबाद से। ठीक है, तो पहला पूछा जाएगा आपको गंगा एक्सप्रेसवे किस किस को कनेक्ट करेगा, मेरठ टू इलाहाबाद, और इसकी लेंथ होगी 594 किलोमीटर। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं? 12 डिस्ट्रिक्ट हैं इसके अंदर, ये भी आपको याद करने हैं। मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ एंड इलाहाबाद। तो ये आपको याद रखने हैं। आप ये मैप पे देखेंगे ना तो आपको आसानी से याद हो जाएंगे, दो तीन बार आप उस मैप को रिवाइज करेंगे तो हो जाएगा आपको आसानी से, कोई घबराने की इसमें जरूरत नहीं है।
अब क्या न्यूज़ आई है कि इसका फेज टू भी किया जाएगा और जो मेरठ से हरिद्वार तक इसको एक्सटेंड किया जाएगा और इलाहाबाद से आगे बलिया तक करा जाएगा थ्रू वाराणसी। तो इसकी टोटल लेंथ फिर हो जाएगी 745 किलोमीटर्स गंगा एक्सप्रेसवे की आफ्टर फेज टू। तो एक्सटेंशन क्या होगी, मेरठ की जगह हरिद्वार पहुंच जाएंगे हम और नीचे इलाहाबाद से बलिया पहुंच जाएंगे, ठीक है। ये आपको याद रखना है। मैप में देख लेते हैं एक बारी कि आपको एक्सप्रेसवे कहाँ कहाँ है। देखिए डॉटेड लाइंस जो आप रेड देख रहे हैं, ये ये गंगा एक्सप्रेसवे है मेरठ टू प्रयागराज फेज वन। फिर डार्क रेड में जो है वो फेज टू का है इसका, ठीक है, डॉटेड लाइंस जो है। और ग्रीन में आप देख रहे हैं आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, ये लखनऊ पे जाके मिलेंगे आपको। और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे पर्पल लाइन आप जो नीचे देख रहे हैं चित्रकूट टू इटावा, जो कि आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से जोड़ देगा इसको, ठीक है। और नोएडा से, ये तो आपको पता ही है, नोएडा से जो ग्रेटर नोएडा से आपका कनेक्ट करता है आगरा को ताज एक्सप्रेसवे या यमुना एक्सप्रेसवे, ये आप ऊपर ग्रीन में देख रहे हैं, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट होगी उत्तर प्रदेश के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट बूस्ट है, इससे जॉब्स होंगी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये एक्सप्रेसवे, पेपर के पॉइंट से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चंबल एक्सप्रेसवे एक और देख लेते हैं, तो चंबल नदी के किनारे किनारे एक एक्सप्रेसवे बन रहा है, ठीक है। तो ये 404 किलोमीटर का एक एक्सप्रेसवे बन रहा है अंडर भारत माला परियोजना फेज वन, और तीन स्टेट्स को कनेक्ट करेगा, मध्य प्रदेश, राजस्थान एंड यूपी को। तो ये एंड पॉइंट्स क्या क्या हैं इसका, कोटा राजस्थान में जो है इसको इटावा से कनेक्ट करेगा इन उत्तर प्रदेश। इतना ही इसमें आपको याद रखना है। तीन स्टेट्स हैं, चंबल नदी के आसपास बनेगा, ये भी बुंदेलखंड रीजन की डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है। आप जितने भी इनिशिएटिव देखेंगे ना, अभी ये बुंदेलखंड रीजन पे बहुत ज़्यादा फोकस रहेगा इनका सबका। Herbal Roads, तो एक न्यूज आई थी, UP to soon get herbal roads with plants of medicinal value planted on both sides. जो प्लांट्स हैं जिनकी मेडिसिनल वैल्यू है, जो जड़ी बूटियां हैं जो मेडिसिन में यूज होते हैं, वो प्लांट किए जाएंगे रोड के किनारे, ठीक है। उन रोड से जो भी वो आ, मिलेगा प्रोडक्ट, उसकी जो कमाई होगी वो फार्मर्स को दी जाएगी। तो फार्मर्स की इनकम रेस करने का ये एक स्टेप है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि trees of medicinal value along with those of Ayurvedic medicine. अब कौन कौन से पेड़ लगाए जाएंगे, शीशम, आंवला, नीम, इस तरह के पेड़ लगाए जाएंगे। और ये अभी आगरा से शुरू किया गया है और स्टेट गवर्नमेंट का इसका प्लान है कि 800 किलोमीटर ऑफ रोड्स बनाई जाएंगी जिनमें हर्बल बेल्ट लगाई जाएगी ट्रीज की, जिससे कि एक तो लैंड इरोजन भी बचेगा कि मिट्टी नहीं उड़ेगी क्योंकि पेड़ है, और सुंदरता भी बढ़ेगी और फार्मर की कमाई भी होगी। तो ये मैंने आपको बता दिया, बायोडाइवर्सिटी भी बेनिफिट होगी, ब्यूटीफाई भी होंगी रोड्स, डेवलपमेंट भी होगी और मेडिसिनल आपको प्रोडक्ट भी मिल जाएगा। तो ये पूछा जाएगा इसमें से ये कौन कितने किलोमीटर की बनने का प्रपोजल है, तो 800 किलोमीटर की बनेंगी। कौन कौन से पौधे लगाए जाएंगे, शीशम, आंवला और नीम।
Arjun Sahayak Irrigation Project, तो Arjun Sahayak Irrigation Project को योगी जी ने इनॉग्रेट किया था। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि ये कहाँ पे है, ठीक है। तो इन ये ये भी आपका बुंदेलखंड रीजन के डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इसमें तीन, बांडा, हमीरपुर एंड महोबा। तो ये आपको याद रखनी है, बांडा, हमीरपुर और महोबा, इन डिस्ट्रिक्ट के अंदर इनको लॉन्च किया गया है, इनॉग्रेट किया गया है। और ये कौन सी रिवर पे बनाया जाएगा? ये एक तरह से छोटा सा डैम ही होगा जो कि इरिगेशन फैसिलिटीज प्रोवाइड करेगा, और ये धासन रिवर पे बनाया जाएगा। तो रिवर धासन आपको याद रखना है, और महोबा, बांडा और हमीरपुर आपको इसमें इंपॉर्टेंट है जो याद रखना है। Kushinagar Airport के बारे में हर बार ही पूछते हैं, नया इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ बना है, ये आपको अब तक पता ही होगा, फिर भी मैंने डाल दिया जिनको नहीं पता है। कुशीनगर जो है उसमें एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया गया है। क्यों बनाया गया है? क्योंकि बुद्धिस्ट पिलग्रिम्स बहुत लोग आते हैं यहाँ पे अंदर। तो ये 2021 में इसको लाइसेंस दे दिया गया था ऑपरेट करने का, कस्टम नोटिफाइड एयरपोर्ट, यानी कस्टम्स की यहाँ पे जांच हो सकेगी इंटरनेशनल पैसेंजर्स की। तो इसीलिए ये मैंने दोबारा डाल दिया है कि दोबारा ना पूछ लें इसको, ठीक है। तो बुद्धिस्ट पिलग्रिम्स के लिए अब कुशीनगर इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पे बुद्धा जी ने अपने प्राण त्यागे थे। तो Kushinagar Airport ये है, इंटरनेशनल दर्जा दिया गया उत्तर प्रदेश के अंदर। और इसी से रिलेटेड एक और न्यूज़ पिछले साल की है ये कि फर्स्ट ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी कहाँ बनी थी? तो ये बनी थी फजली नगर ब्लॉक कुशीनगर। इंडिया की first transgender university Fazil Nagar block Kushinagar में बनाई गई थी। एक एयरपोर्ट और बनाया गया यूपी के अंदर जो कि यूपी का आठवां एयरपोर्ट है। ये इंटरनेशनल नहीं है बट ये यूपी का आठवां एयरपोर्ट है, ये पूछा जा सकता है। ये रिसेंटली मार्च एट्थ को इंटरनेशनल वुमेन्स डे पे स्टार्ट किया गया था। तो ये है बरेली एयरपोर्ट, ये आपको याद रखना है। दो इंपॉर्टेंट चीजें इसमें से याद रखनी है। अब एयरपोर्ट पे एक और बात कर लेते हैं। Ayodhya Airport से रिलेटेड न्यूज आई थी, Ayodhya airport under construction to be named after Lord Ram. तो ये बिजनेस स्टैंडर्ड की न्यूज़ है और इसमें कहा गया है कि 101 करोड़ रुपए दिए जाएंगे बजट के अंदर, जो कि इस एयरपोर्ट के लिए अलग रखे गए थे बजट के अंदर। और इसका नाम क्या होगा ये इंपॉर्टेंट है, श्री राम के ऊपर होगा, तो इसका नाम होगा मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम एयरपोर्ट, ठीक है। ये आप नाम याद रख लीजिए। 250th Udan route, तो उड़ान स्कीम है, उड़े देश का आम नागरिक, ये आपको पता ही होगा। तो मोदी जी की ये विजन थी कि आम आदमी भी प्लेन में सैर कर सके और जो अनयूज्ड एयर स्ट्रिप्स हैं इंडिया के अंदर गांव-गांव में, उनको रेनोवेट करके इनको प्लेन छोटा लैंड कर सके और प्राइस कैपिंग हो उनकी, तो वो इस स्कीम का मेन मोटिव था। तो उसकी ढाई सौवीं रूट को अप्रूवल मिल गई है और ये अप्रूवल वाराणसी का रूट है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है यूपी का, भुवनेश्वर टू वाराणसी। तो ये पूछा जा सकता है कि ढाई सौवां उड़ान रूट कहाँ पे अप्रूव किया गया है, तो वाराणसी टू भुवनेश्वर है ये रूट, ठीक है। और ये 2017 की एक स्कीम है। और ये किसको दिया गया है ये वाला रूट? अलियांस एयर को। तो कंपनी भी पूछे जा सकती है, अलियांस एयर को ये भुवनेश्वर वाराणसी रूट अलॉट किया गया। ये बिडिंग होती है इसके अंदर, फिर अलॉटमेंट होती है।
अब थोड़े डैम्स देख लेते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर कि डैम कौन कौन से इनॉग्रेट करे गए हैं। तो सबसे पहले Raisen and Chillimal dam inaugurate किया था योगी आदित्यनाथ जी ने चित्रकूट के अंदर ऑन मार्च टेन। तो ये जगह इंपॉर्टेंट है, ये बुंदेलखंड में ही है, तो चित्रकूट के अंदर इसको इनॉग्रेट किया गया है। और ये कौन सी रिवर पे बनाए जाएंगे? बाण गंगा रिवर इन चित्रकूट, ये आपको याद रखना है। और इसका नाम क्या होगा? चौधरी चरण सिंह रासिन बांध योजना, ये इंपॉर्टेंट है। एक और डैम, ये भी बुंदेलखंड में ही है, ललितपुर में बनाया गया इसको, ठीक है। और ये है Bandai Dam, तो ये थ्री हंड्रेड करोड़ का जो है irrigation and drinking water facilities project, ठीक। लास्ट न्यूज आइटम देखेंगे आज की, टॉय क्लस्टर इन चित्रकूट। तो ये चित्रकूट में ही एक टॉय क्लस्टर बनाएंगे अंडर स्फूर्ति स्कीम। तो स्फूर्ति स्कीम के अंदर बनाया जाएगा इसको। चित्रकूट आपको पता ही है वुडन टॉयज के लिए फेमस है, आपको पता ही होगा। और कार्वी चित्रकूट में एक टॉय क्लस्टर बनाया जाएगा, यानी टॉय से रिलेटेड जो इंडस्ट्रीज हैं वो एक ही जगह पे बनाई जाएंगी। क्लस्टर का मतलब ये है। और ये तेरह क्लस्टर्स हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने इंडिया के अंदर आइडेंटिफाई किए हैं, उसमें से एक ये कार्वी चित्रकूट में बनाया जाएगा। और आपको बता दूं कि टॉय सिटी भी बनाई जा रही है चाइना को आप कंपटीशन देने के लिए इन ग्रेटर। तो दोस्तों ये था हमारा पार्ट वन। मैं आशा करता हूं आपको बहुत अच्छा लगा होगा, और यदि वीडियो आपने यहाँ तक देखा ही है दोस्तों तो डेफिनेटली आपको अच्छा लगा होगा। और यदि आप नए हैं चैनल पे तो एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आने वाले बाकी के जो वीडियोस बचे हैं इस सीरीज के उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, जो कि आपके एग्जाम में हेल्पफुल रहेंगे। और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। वीडियो यहाँ तक देखा है तो एक लाइक तो बनता ही है, एज वही एक हमारा मेहनत का रिवॉर्ड है ये आपके साथ करने का। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में part two of the UP current affairs series में। तब तक के लिए bye bye and happy learning, and do take very good care of yourselves in this examination season. Bye bye.